पूजा करते हैं अगर आप किसी खास मनोकामना के साथ कलस अस्थाफित करते हैं पूजा करते हैं तो आप ज़रूर जानना चाहते हैं आप आपने जो पूजा पाट किया मा को मनाने के तमाम विदीविधान किया तो मा कितनी आप से प्रसंद है आपकी पूजा स्विकार हुई या नहीं तो नौरातर के दिनों में कुछ खास संकेत से आप ये जान सकते हैं आज हम उठी के बारे में आप से बाते करेंगे अगर सपने में नौरातर के दिनों में खास चीजे मिले तो इसका मतलब है आप देखते हैं अगर तो धन संपदा से घर भर जाता है मनुकामनाएं पूर्ण होती है और उन चीजों में है मा लक्षमी का वाहन उल्लू सुहाग बती इस्त्री सिंगार की भी इस्त्रिया जो होती है और ख कमल का पुस्प देख लेते हैं नारियल देख लेते हैं तो इसका भी मतलब यह है कि आपका अब तमाम परेसानी खत्म होने को है और मातारानी की किरपा आप पर हो चुकी है अगर आप चुकी यहां पर देखिए गाई को देखना सबसे ज़्यादा सरस्रेश्ट माना जाता है वैसे तो सांप दिखने से नाम से भी डर लगता है लेकिन इन नौ दिनों में आप कहीं जा रहे हैं और आपको दाहिनी तरफ से सांप या बंदर जाते वे दिख जाए खासकर सुनहरा रंग का सांप हो तो इसका मतलब है मा की किरपा अब आप पर हो चुकी घर से निकलत है अब जीवन में जो बुरे समय थे वो समाप्त हो गए अब खुसियों भरे दिन आए तो आप जान सकते हैं आपकी पुझा स्विकार हुई या नहीं हुई लेकिन जब मालक्ष्मी परसन्न होती है तब आपको अपने घर के आसपास उल्लू दिखाई देता है याद रखि तमनो कामना पूर्ण होती है अगर माता रानी आपके सपने में आ जाए तो इसका मतलब है सत्तुर विरोधी अब चाहकर भी आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएंगे धन्यवाद